तो hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Nifty बैंक के ऊपर नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए, यानी कि कल के लिए मेरे क्या व्यूज रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और इस चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पे Nifty और Bank Nifty के ऊपर एनालिसिस वीडियोस अपलोड करती हूँ, सपोर्ट रेजिस्टेंस के वीडियोस अपलोड कर देती हूँ, यहाँ तक कि शेयर मार्केट के रिगार्डिंग सारी अपडेट, सारी न्यूज़ आपको मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएगी। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। एक और इम्पॉर्टेंट बात, अगर आपने अभी तक मुझे मेरे पब्लिक चैनल के ऊपर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से कर लो। पब्लिक चैनल की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्रोवाइड कर दी है। तो पब्लिक Telegram Channel के ऊपर फॉलो करने के क्या फ़ायदे हैं, तो देखिए लाइव मार्केट में यहाँ पर आपको इम्पॉर्टेंट अपडेट्स मिलती है। साथ में अगर आप Nifty Bank Nifty के ऑप्शंस के अंदर काम करना चाहते हो तो भी आपको यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। साथ में मेरे प्रीमियम Telegram Channel के बारे में भी सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस पब्लिक चैनल के ऊपर मिल जाएगी। तो यहाँ पर फॉलो करना मत भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक आपको प्रोवाइड कर दी है। एक और इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पर आपको बतानी है, फ्राइडे और मंडे मैं अवेलेबल नहीं रहूँगी। मैं ट्राई करूँगी फ्राइडे को मॉर्निंग में लाइव मार्केट में अवेलेबल रहने का, लेकिन मैं कल नासिक जा रही हूँ तो उस वजह से मैं ज़्यादा टाइम व्हाट्सएप पे भी नहीं रहूँगी। अगर आप कुछ भी क्वेरीज पूछोगे लाइव मार्केट में तो शायद रिप्लाई जो है वो लेट मिल सकता है, तो ये बात का ध्यान रखिएगा। और लाइव मार्केट में मैं ट्राई करूँगी कल यानी कि फ्राइडे को अवेलेबल रहने के लिए, जैसे नेटवर्क कंडीशंस होती है वैसे मैं अवेलेबल हो जाऊँगी, क्योंकि कल तो मैं पूरा ट्रैवलिंग कर रही हूँ सुबह, तो उस टाइम मैं शायद अवेलेबल रहूँगी, लेकिन उसके बाद मैं सीधा मंडे को आफ्टरनून में मैं आने वाली हूँ, तो उतने देर में मैं कुछ भी चेक नहीं करूँगी। अगर बीच में टाइम मिलता है तो आपके क्वेरीज पढ़ूँगी जो भी आप व्हाट्सएप के ऊपर भेजते हो, तो ये बात का ध्यान रखिएगा। मुझे लगा कि आपको बताना इम्पोर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे लोग अपनी क्वेरीज कमेंट्स में या फिर व्हाट्सएप पे पूछते हैं तो रिप्लाई जो है वो लेट मिल सकता है। और कल मैं 10 से 11 बजे तक ही अवेलेबल रहूँगी, तो उससे पहले अगर मार्केट बढ़िया रहता है तो हमारा एक दो कॉल्स के अंदर ही प्रॉफिट बन जाता है, तो कल का कुछ प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर मार्केट जो है वो कंसोलिडेशन करता है या फिर 12-1 बजे के बाद में मूवमेंट करता है तो उसके बाद में मैं अवेलेबल नहीं रहूँगी, तो ये बात का ध्यान रखिएगा।
अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो Bank Nifty के एनालिसिस के साथ। तो Nifty बैंक की आज की क्लोजिंग कहाँ पे आई है? तो इतना बोरिंग दिन था आज। सेकेंड हाफ में जो मार्केट कंसोलिडेशन कर रहा था, हीरो जीरो Bank Nifty का ट्रेड कुछ भी काम नहीं कर पाया क्योंकि रेंज बाउंड सेशन था और हीरो जीरो के लिए एक बढ़िया मूवमेंट होना ज़रूरी है। तो वो मूवमेंट की मिसिंग थी जिस वजह से हीरो जीरो ट्रेड आज कुछ काम नहीं कर पाया। लेकिन मॉर्निंग में 35,100 C, 200 C and 300 C, ये तीनों सी के अंदर सारे टारगेट्स हिट हुए थे। मॉर्निंग में मार्केट 10 बजे के बाद में बढ़िया चल रहा था, तो उसी वक्त हमने 16,650 सी के अंदर हीरो जीरो ट्रेड था, हमने ग्यारह रुपए में वो ट्रेड लिया था, 10 से ग्यारह रुपए में, और उस ट्रेड ने हमें बढ़िया प्रॉफिट करवाया था क्योंकि वो ट्रेड जो था वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया गया, 23 तक गया था, यानी कि डबल प्रॉफिट हुआ था। तो उसके बाद में मैंने ऑलरेडी सारे मेंबर्स को बता दिया था कि यहाँ पर 35,450 और 550 ये Bank Nifty की रेंज चल रही है और ये रेंज में मार्केट कुछ मूवमेंट नहीं करेगा, लेकिन अगर इस रेंज से बाहर ब्रेकआउट मिलता है तो कुछ पॉसिबिलिटीज है। तो जैसे ही 550 ब्रेक हुआ मैंने अपडेट कर दिया था कि यहाँ से मोमेंटम पॉजिटिव है, लेकिन ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत रखिएगा, रेंज बाउंड ही होने वाला है मार्केट। और वैसा ही हुआ, 35,550 से ब्रेकआउट करने के बाद दो बारी 650 के अबाव गया था Nifty बैंक, लेकिन 650 से ज़्यादा ऊपर नहीं जा पाया या फिर इसके ऊपर स्टेबल भी नहीं हो पाया। एक मूव मिला और वहां से फिर से हमें डाउन साइड के लिए आता हुआ दिखाई दिया। तो बहुत ही बोरिंग दिन था, लेकिन हमने 3 से 4 ट्रेड के अंदर प्रॉफिट बनाया और 2 से 3 ट्रेड्स के अंदर लॉस हुआ था। लेकिन जो 16,650 सी जो हीरो जीरो ट्रेड था Nifty के लिए वो बढ़िया गया। Bank Nifty का हीरो जीरो ट्रेड कुछ काम नहीं कर पाया क्योंकि मार्केट रेंज बाउंड था। तो आज की एक्सपायरी तो उतनी बढ़िया थी नहीं, लेकिन कल अगर बात करें तो फ्राइडे के लिए मार्केट कुछ बड़ा मूवमेंट कर सकता है क्योंकि आप देख सकते हो 3 दिन से Nifty बैंक जो है वो कंसोलिडेशन कर रहा है। ऊपर से पहले तो देखिए 880 का जो हाई था वो ब्रेक नहीं कर पाया, 800 के ऊपर नहीं जा पाया। उसके बाद में 750 का रेजिस्टेंस फेस हुआ, अभी 650 का रेजिस्टेंस फेस हुआ, यानी कि रेजिस्टेंस जो है वो डाउन साइड के लिए शिफ्ट होते जा रहे हैं। और डाउन साइड के लिए देखिए 35,200 का सपोर्ट इंपॉर्टेंट होता जा रहा है। तो अभी अगर कल की बात करें तो 35,200 का सपोर्ट जो है वो Nifty बैंक के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि अगर ये ब्रेक हुआ तो यहाँ से और 500 से 1000 पॉइंट्स की गिरावट देखने को मिल सकती है। अदरवाइज अगर अपसाइड की बात करें तो अगर 780 के ऊपर Nifty बैंक चला जाता है तो यहाँ पर Nifty बैंक के अंदर एक अच्छी बाइंग जो है वो देखने को मिल सकती है। तो कल का दिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि पिछले दो से तीन दिनों से Nifty बैंक जो है वो कंसोलिडेशन कर रहा है, एक रेंज बाउंड ट्रेड दे रहा है। आज की कैंडल देखें तो आज की कैंडल आप समझ सकते हो कितना इंडिसिसिवनेस है मार्केट के अंदर, और यहाँ से थोड़ा फॉल थोड़ा राइज ऐसा देखने को मिल सकता है। लेकिन कल 11 से बाद में यहाँ पर एक मूवमेंट होने की पॉसिबिलिटीज बनी हुई है, क्योंकि ज़्यादा टाइम Bank Nifty कंसोलिडेशन नहीं करेगा। ऊपर से अगर ऑप्शन चेन डेटा देखें तो कॉल साइड में सबसे ज़्यादा जो ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है वो बना हुआ है 51,000 का एंड 50,000 का, जो कि है 36,500 और 36,000 के लेवल के ऊपर। कॉल राइटिंग की बात करें तो कॉल राइटिंग सबसे ज़्यादा हुई है 36,000 के ऊपर, जो कि है 36,500 के लेवल के ऊपर। तो अभी अगर देखें तो कॉल साइड में सबसे ज़्यादा जो हमें ओपन इंटरेस्ट और राइटिंग दिख रही है वो दिख रही है 36,000 के लेवल के ऊपर, और यहाँ से Nifty बैंक के लिए अपसाइड के लिए 36,000 का रेजिस्टेंस बन सकता है। लेकिन अगर सपोर्ट देखें तो सपोर्ट उतना बढ़िया नहीं है, इस वजह से बाइंग की कमी हमें दिखाई दे रही है Nifty बैंक के लिए। पुट साइड में सबसे ज़्यादा जो ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है वो 34,500 के लेवल के ऊपर बना हुआ है। पुट राइटिंग भी सबसे ज़्यादा इसी लेवल के ऊपर है। तो यहाँ से अगर Nifty बैंक 35,000 होल्ड नहीं करता है तो फिर से एक फॉल जो है वो Nifty बैंक के अंदर हमें देखने को मिल सकता है। तो अभी आज की बात करें तो आज का जो इंट्राडे लो था वो था 35,385 का और हाई था 35,676 का। तो अभी अगर यहाँ से इम्पोर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करें तो देखिए फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा यहाँ से 35,550 का लेवल। अगर ये रेजिस्टेंस ये सपोर्ट ब्रेक होता है तो यहाँ से 35,350 एंड 35,110 तक Nifty बैंक हमें गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। अपसाइड की बात करें तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस 35,710 के ऊपर रहेगा। अगर ये रेजिस्टेंस क्लियर हो जाता है तो 35,890 एंड 36,080 के ऊपर next important resistance Nifty bank के लिए बना हुआ है। सो, ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स हैं Nifty बैंक के लिए। तो जो भी लेवल्स बताए हैं अपने चार्ट के ऊपर ज़रूर मार्क कीजिएगा, आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। तो अभी आज के लिए इस VIDEO के लिए बस इतना ही था। अगर VIDEO अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना। VIDEO अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ जिनको भी ये VIDEO यूज़फुल है।
उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.